दोस्तों, आप लोग हमसे क्या क्वेश्चन पूछे हैं कि इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन में 110 वोल्ट का ही कंट्रोलिंग सप्लाई क्यों रहता है, और बहुत सा फ्रेंड ये भी डाउट कर रहा है कि कोई जगह में आपका 24 वोल्ट एसी डीसी का कंट्रोल सप्लाई रहता है, किसी में 230, किसी में 415। तो इसके ऊपर भी दोस्तों आपको बिल्कुल भी डाउट नहीं रखना है। जब आप कोई भी इलेक्ट्रिकल का इंटरव्यू दीजिएगा तो देखिएगा आपसे कभी ना कभी पूछा ही है कि इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन में 110 वोल्ट कंट्रोल सप्लाई के जगह में अगर हम 415 वोल्ट कंट्रोल सप्लाई यूज करेंगे तो हमारा क्या-क्या फॉल्ट होगा। अभी इस जगह में दोस्तों बहुत ही सिंपल तरीका से प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के साथ मैं आप लोगों को समझाऊंगा, क्लीन समझ में भी आएगा और आप लोगों के अंदर में जितना सारा डाउट है सारा डाउट भी क्लियर होगा और इसके साथ मैं फॉल्ट के बारे में भी बता दूंगा। जब आप कोई भी इंटरव्यू दीजिएगा तो एक लाइन में बहुत आसान तरीका से आप लोग समझा सकते हैं। अभी एक वीडियो में आप लोग ऑलरेडी बना के समझाया हो एम एल थ्री का, जिसमें आपका कंट्रोल सप्लाई था कितना वोल्टेज, 415 वोल्टेज, ठीक है। और एक वीडियो बनाया था जो आपका एम के वन का स्टार्टर था, ठीक है, इस पे भी आपका 415 वोल्ट एसी का ही कंट्रोल सप्लाई था। और इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन में जो 110 वोल्ट का कंट्रोल सप्लाई है, इसके ऊपर बहुत सारा वीडियो बना के ऑलरेडी आप लोगों को समझाया हूँ। और 24 volt control supply air compressor के बारे में भी ऑलरेडी प्रैक्टिकल वीडियो बना के समझाया हूँ, उस पर भी आपको एसी डीसी का कंट्रोल सप्लाई मिल जाएगा। और ये जो आपका 230 वोल्ट है और 415 वोल्ट है, तो 415 वोल्ट तो आपको इस जगह में मिल ही रहा है, ठीक है। 230 वोल्ट का कंट्रोल सप्लाई हम लोग ज़्यादातर किस में रहता है, सीसीएम में रहता है। देखिएगा इसके ऊपर भी मैं वीडियो बना कर ऑलरेडी समझाया हूँ, ठीक है। तो इसके ऊपर तो कुछ भी डाउट नहीं है कौन सा जगह में हमारा कितना का Control Wiring होता है। अभी जहाँ पे आपका 110 वोल्ट का कंट्रोल सप्लाई के बारे में मैं आप लोगों को समझा दूंगा तो हर जगह का कंट्रोल सप्लाई के बारे में क्लीन आप लोगों को समझ में आ जाएगा। अभी 110 वोल्ट का कंट्रोल सप्लाई जहाँ पे रहता है उस जगह में देखिएगा हम लोग दो गो फेज देते हैं, दोनों फेज मिलाकर हम लोगों को 415 वोल्ट है। और इस जगह में हम लोग क्या सप्लाई देते हैं, दो गो फेज देते हैं। किस में देते हैं, जो हम लोगों का स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर रहता है, स्टेप डाउन। अभी ये दोनों फेज हम लोग कहाँ से लेके आते हैं, करंट कलेक्टर से। देखिएगा दो गो वायर हम लोग टैप करते हैं और ट्रांसफार्मर में डायरेक्ट आता है। और यहाँ से हमारा कितना वोल्टेज आता है, 110 वोल्ट एसी आउट होता है। मतलब इस जगह में हम लोग स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज कर रहे हैं, इसमें एक फेज निकलता है, एक न्यूट्रल निकलता है। अभी जो आपका एम एल थ्री का स्टार्टर रहता है, जिसमें आपका 415 वोल्ट का हम लोग कंट्रोल बनाते हैं, तो देखिएगा एम एल थ्री में आपका contactor का कॉयल आपका कभी-कभी जल जाता है। और एम के वन का जो स्टार्टर रहता है, इस पे भी आपका contactor का कॉयल जलने का प्रॉब्लम आता ही रहता है। इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन में जहाँ पे आपका 110 वोल्ट का Control Wiring है, इसमें आपका कॉयल जलने का फॉल्ट नहीं आता है। कभी-कभी क्या होता है, जो हम लोगों को contactor रहता है, तो contactor में हम लोगों को दो पॉइंट रहता है, एक आपका ए टू, एक रहता है ए वन। तो ठीक इसी जगह में हम लोगों को क्या रहता है, स्क्रूब रहता है। कभी-कभी स्क्रूब स्लिप हो जाता है, उसके वजह से हम लोगों को contactor का कॉयल चेंज करना पड़ता है या दूसरा contactor लगाना पड़ता है। लेकिन कॉयल जलने का प्रॉब्लम आपको ज़्यादातर देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो ये और क्लीन किस तरह से समझ में आएगा, जो आपका 230 वोल्ट का Control Wiring है, जितना सारा फ्रेंड सीसीएम में ड्यूटी कर रहे हैं, इस जगह पे भी देखिएगा 415 वोल्ट आपका इनपुट लेता है एसी, और इस जगह में एक ट्रांसफार्मर दे के आपका आउट होता है कितना, 230 वोल्ट एसी, ठीक है। एक फेज रहता है, एक न्यूट्रल रहता है। और जो आपका सीसीएम में Control Wiring रहता है, इस पे भी जो आपका 230 वोल्ट का कंट्रोल सप्लाई बनता है, तो इस पे भी आप चेक करिएगा तो देखिएगा कोई भी स्टैंडर्ड कंपनी का contactor लगा रहे हैं या कितना भी अच्छा सा अच्छा आप लगा के रखिए, 415 वोल्ट में और 230 वोल्ट पे भी कॉयल हम लोगों को जलने का प्रॉब्लम देखने के लिए मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन 110 वोल्ट में आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। ऐसा क्यों? तो इस जगह में दोस्तों जो हमारा 415 वोल्ट सप्लाई इन हो रहा है, हम लोग क्या जानते हैं कि प्राइमरी साइड में हमारा वोल्टेज ज़्यादा होगा तो सेकेंडरी साइड पे भी हमारा वोल्टेज ज़्यादा आउट होगा, ठीक है। चाहे हमारा 415 वोल्ट अगर इनपुट है तो इस जगह में जब हमारा वोल्टेज आउट होगा थोड़ा सा तो ज़्यादा आउट होगा ही, लेकिन जो आपका सीसीएम में Control Wiring रहता है, इसमें आपका कंट्रोल कनेक्शन के लिए एक ट्रांसफार्मर यूज होता है। कोई कोई एमसीसी पैनल पे भी आपको देखने के लिए मिलेगा कंट्रोल कनेक्शन के लिए एक ट्रांसफार्मर यूज किया जाता है। लेकिन इस जगह में हम लोग को क्या होता है, बहुत ही कम आपका contactor का कॉयल जलने का प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलता है, ठीक है। और कभी-कभी ये फॉल्ट देखने के लिए मिलता है, लेकिन 110 वोल्ट में आपको बिल्कुल भी नहीं मिलता है। मतलब मैं जितना दिन ड्यूटी कर रहा हूँ ज़्यादातर हमको 110 वोल्ट का कॉयल जलते हुए नहीं मिला। कभी-कभी क्या होता है, गलत कनेक्शन के चलते 110 वोल्ट का कॉयल आपका जल जाता है। तो इस जगह में दोस्तों जो आप प्राइमरी साइड में 415 वोल्ट दे रहे हैं, इसके जगह में आपका अगर 420 वोल्ट आ रहा है, 430 आ रहा है या 433 आ रहा है या 440 आ रहा है, ठीक है, तो कभी भी आप मल्टीमीटर में चेक करके देखिएगा, इस 110 जो है 110 के जगह आपको कितना मिलता है, 113, 114, खूब होगा तो 120 तक। जब आप contactor का नेम प्लेट में देखिएगा जिसमें लिखा हुआ रहता है, इसमें लिखा हुआ रहता है 136 वोल्ट, ठीक है। और इसके बगल में एक फ्रीक्वेंसी भी लिखा रहता है कि 60 जो फ्रीक्वेंसी है इसमें 136 वोल्ट, और जो 50 लिखा हुआ रहता है इसमें 120 वोल्ट। लेकिन जब हम लोग contactor को चेक करते हैं तो उस टाइम किस तरह से चेक करते हैं, contactor का ए वन और ए टू में अगर आप 230 वोल्ट दे के चेक करिएगा एक सौ, एक सौ दस वोल्ट वाला contactor को, तो देखिएगा कॉयल आपका जल जाएगा। कितना देर में, एक से दो मिनट के अंदर में कॉयल जल जाएगा। इसीलिए हम लोग इसको किस तरह से चेक करते हैं, सीरीज लैम्प से चेक करते हैं। तो हम लोगों को कॉयल जलता नहीं है, लेकिन सीरीज लैम्प से ज़्यादा देर तक दे के रखिएगा तो देखिएगा आपका कॉयल कभी-कभी जल भी जाता है। ऐसे नॉर्मल में नहीं जलेगा अगर आप कोई भी कंट्रोल ट्रांसफार्मर दे के चेक कर रहे हैं तब। तो ये जितना सारा चीज़ दोस्तों मैं आप लोगों को बताया हूँ, ये किस लिए बताया हूँ वो भी जानना ज़रूरी है। तो टोटली आपका डिपेंड किसके ऊपर है, प्राइमरी वोल्टेज के ऊपर। ट्रांसफार्मर लगा हुआ स्टेप डाउन वाला तो आपका सेफ्टी का काम कर रहा है, लेकिन जो आपका एम एल थ्री का contactor है, एम के वन के स्टार्टर है, इसमें हम लोग क्या करते हैं, दो गो फेज देके कनेक्शन करते हैं। मतलब जो आपका contactor रहता है इस contactor में ए वन जो रहता है एक फेज देते हैं, और जो आपका ए टू रहता है इसमें एक फेज देते हैं। तो इस जगह में हमारा पहले वोल्टेज है 415 वोल्ट एसी, ठीक है। और जब आपका कोई भी कारण से वोल्टेज ज़्यादा होता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओवर वोल्टेज। तो ओवर वोल्टेज कब होता है, 415 के जगह अगर आपका 418 आया, 430 आया या 450 आया, टोटल आपका एसी आता है। तो जितना ज़्यादा वोल्टेज आएगा उस टाइम आपका क्या होगा, contactor का जो कॉयल है इसमें आपका पहुंचेगा। क्या है कि इस जगह में तो आपका कोई भी ट्रांसफार्मर यूज हुआ नहीं है, इसीलिए 450 वोल्ट भी आ रहा है तब भी आपका कॉयल में जा रहा है, अगर 415 वोल्ट आ रहा है तब भी आपका कॉयल में जा रहा है। तो जब आपका वोल्टेज ज़्यादा होगा, मतलब ओवर वोल्टेज होगा, तभी क्या होगा, ये contactor का कॉयल आपका जल जाएगा। लेकिन 110 वाला में हमारा खूब ज़्यादा से ज़्यादा वोल्टेज प्राइमरी साइड में ज़्यादा होगा तो हमारा 113 14 या 120 तक पहुंचेगा। तो ऑटोमेटिकली आपका क्या होगा, contactor का कॉयल आपका नहीं जलेगा। और जो आपका एम एल थ्री और एम के वन के स्टार्टर है, इसमें कोई भी हम लोग को प्रोटेक्शन दिया हुआ नहीं है, तो contactor का कॉयल जलेगा ही जलेगा। बहुत ही आसान तरीका से आप समझ गए हैं कि अभी एक लाइन में आपको आंसर देना, मैं जो मैं शुरू में आप लोगों को बताया हूँ कि कोई जगह में 110 वोल्ट या 24 वोल्ट या 230 या 415 वोल्ट, कौन सा जगह में हम लोगों को कौन सा Control Wiring करेंगे तो हमारा क्या-क्या सुविधा होगा और क्या-क्या दिक्कत होगा। इस जगह में दोस्तों अगर हम 24 वोल्ट का और 110 वोल्ट का Control Wiring करेंगे तो इस जगह में हमारा contactor का लाइफ सालों साल बढ़ता ही रहेगा, जल्दी आपका कॉयल आपका जलेगा भी नहीं और जो आपका ओवर वोल्टेज होगा, ओवर वोल्टेज आपका contactor का कॉयल तक पहुंचेगा ही नहीं और थोड़ा बहुत जो एक वोल्ट दो वोल्ट चार वोल्ट पहुंचेगा उसके चलते हमारा contactor का कॉयल जलेगा ही नहीं, तो सालों साल हमारा contactor चलता रहेगा और जल्दी आपका फॉल्ट आएगा भी नहीं। तो इस वीडियो में आपको क्लीन समझ में आ गया कि एम एल थ्री का जो स्टार्टर रहता है या एम के वन के स्टार्टर रहता है, इसमें हम लोग को कॉयल किस लिए जलता है। अभी हम लोग एक प्रैक्टिकल में स्टार्टर बनाते हैं, देखिएगा डॉल कनेक्शन का जो हाथ से बनाते हैं, उस जगह में अगर आप 110 वोल्ट दे के कंट्रोल कनेक्शन बनाइएगा तो वो स्टार्टर में देखिएगा आपका जल्दी फॉल्ट आ ही नहीं रहा है, ना आपका contactor का कॉयल आपका कभी जल रहा है, क्योंकि contactor का कॉयल में ओवर वोल्टेज पहुंचेगा ही नहीं तो कॉयल आपका कभी जलेगा भी नहीं। और ज़्यादातर देखिएगा ये जो 415 वोल्ट और 230 वोल्ट का Control Wiring में जो आपका contactor लगा हुआ रहता है, 415 वोल्ट का है तो contactor में वाइब्रेशन भी बहुत ज़्यादा होता है। और देखिएगा contactor का आप थोड़ा सा पकड़ के देखिएगा तो गर्म भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। किस लिए? क्योंकि हमारा वोल्टेज ज़्यादा है। और 415 के बाद जब और वोल्टेज ज़्यादा होगा तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, कॉयल आपका गर्म होगा, ज़्यादा ज़्यादा गर्म होगा तो ऑटोमेटिकली आपका क्या होगा, कॉयल जलेगा। इस जगह में 110 वोल्ट का रहेगा तो आपका कितना भी बढ़ेगा 120 से ज़्यादा आपको मिलेगा ही नहीं। कभी भी आप प्रैक्टिकल में चेक कर लीजिएगा मल्टीमीटर में, क्योंकि जो मैं आप लोगों के साथ प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ, जिसका मैं काम ऑलरेडी करता हूँ वही एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। इस जगह में जो एम एल थ्री और एम के वन के एग्जाम्पल दिया, तो ये भी आप लोग नहीं बोल सकते हैं कि हम कुछ गलत बोले हैं। और प्रैक्टिकल में जब काम कीजिएगा इस जगह में ज़्यादा नहीं, आप 10 मिनट या 15 मिनट या आधा घंटे के अंदर में दो बार तीन बार वोल्टेज चेक करिएगा, देखिएगा हमेशा अप डाउन अप डाउन आपको मिल ही रहा है। इस जगह में आप 110 वोल्ट वाला में चेक करिएगा तो क्या होगा, 113 114, इससे ज़्यादा आपको देखने के लिए मिलेगा ही नहीं। अगर प्राइमरी साइड में जो आपका एक्जुलरी ट्रांसफार्मर है उस पर भी हम लोग एक सेटिंग करते हैं टैप चेंज करके कि अगर हमारा सेकेंडरी साइड में 415 चाहिए तो 415 देखिएगा हम लोग ले लेते हैं और ज़्यादा हम लोग वोल्टेज नहीं चेंज करते किसमें, एक्जुलरी ट्रांसफार्मर से। खूब होगा तो आप जब भी वोल्टेज चेक करिएगा तो 433, ठीक है, या 420, 421, देखिएगा मैं प्रैक्टिकल पे भी चेक करके ऑलरेडी आप लोगों को दिखाया हूँ, किसी में 406 वोल्टेज भी होता है। तो अगर इस जगह में हमारा 406 वोल्टेज आएगा तो ऑटोमेटिकली सेकेंडरी साइड में वोल्टेज कम निकलेगा और contactor के पास आपका कभी भी ओवर वोल्टेज नहीं होगा। तो दोस्तों मेरा कहने का मतलब है कि contactor का लाइफ हमारा सबसे ज़्यादा किस में होगा, 110 वोल्ट वाला में और 24 वोल्ट वाला में। ये दोनों में आपका क्या होगा, ओवर वोल्टेज होगा ही नहीं, मतलब ज़्यादा वोल्टेज आपका contactor तक पहुंचेगा ही नहीं, इसीलिए कभी भी कॉइल जलेगा भी नहीं। और जो Control Wiring रहेगा ये हमारा सालों साल चलता रहेगा contactor का लाइफ।